Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए बात करने वाले हैं केमिकल स्टॉक की, जो कि आज की डेट में, बिल्कुल फोकस कीजिए इस शब्द पे, आज की डेट में भी Undervalued है। जरा सोचेंगे आपकी Undervalued, और ऐसी मार्केट कंडीशन पिछले दो तीन सालों पे स्टॉक्स ने जबरदस्त रैलीज दी, लेकिन उसके बाद भी Undervalued से मतलब क्या है उसको समझेंगे, प्राइस की टर्म्स में या अर्निंग के टर्म्स में। तो चलिए इन सारी डिटेल्स को समझते हैं, स्टॉक को देखते हैं। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप Join Button पर क्लिक करके। सबसे पहले बात करेंगे फाइनोटेक्स केमिकल की, जो कि छत्तीस सौ के मार्केट कैपिटलाइजेशन पे पहुंच चुका है। इसकी बात क्यों करने वाले हैं, बहुत इंपॉर्टेंट लर्निंग इस वीडियो के माध्यम से आपको मिलने वाली है। देखिए ये स्टॉक जब करेक्शन दे रहा था तो हम आपके लिए एक वीडियो लेके आए थे, थर्टी एट परसेंट के अराउंड की करेक्शन आ चुकी थी। जून के टाइम का ये वीडियो है और ये वीडियो आप देख सकते हो जून बीस का ये वीडियो है, और वो भी क्वालिटी स्टॉक हो या वैल्यू स्टॉक, उसके बारे में काफी डिटेल में चर्चा की गई थी। लेकिन इसमें जो हुआ उसके बाद देखिए हमारी जो एक्सपेक्टेशन थी भाई या तो ये वन फिफ्टी के लेवल पे या उससे डीप जाएगा तो एक सौ बीस के लेवल पे, लेकिन ये हमारे बहुत इंपॉर्टेंट थर्टी एट परसेंट से फिफ्टी परसेंट के जोन में आ रहा है। लेकिन इंपॉर्टेंट लर्निंग के ऊपर बात करेंगे बहुत ध्यान से। इंटरनल रेंज की बात करेंगे, इस रेंज को, इस रेंज को आप देख रहे हो किस तरीके से एक लो वॉल्यूम करेक्शन बना, रेंज बना, और उसके बाद ये स्टॉक तब से लेके अब तक एक सौ नब्बे से तीन सौ तीस तक का सफर तय कर चुका है। ये स्टॉक अभी किसी एक व्यूअर का कमेंट आया था तो आपके लिए आ, उनके यहाँ पे इसको समझने के लिए उनके उस कमेंट के बेसिस पे आपके लिए लेके आए कि वापस करेक्शन किस तरीके से इसमें रिजॉल्व हुआ। देखिए स्टॉक कोई भी क्यों ना हो, देखिए स्टॉक गिर रहा है बढ़ रहा है, हम आपके लिए वीडियो जरूर लेके आते हैं, लेकिन इसमें डिसीजन मेकिंग, उन्होंने यहाँ पे वन सिक्सटी के लेवल पे बाइंग रखी थी और ये तीन सौ बीस, तीन सौ तीस तक चला गया है। तो डिसीजन मेकिंग है वो आपकी होती है कि किस तरीके से आप रिस्क को मैनेज कर रहे हो। लेकिन हम यहाँ पे जो लर्निंग की बात करेंगे वो इस इंटरनल रेंज को समझने की कोशिश करेंगे, इस बेस फॉर्मेशन को समझने की कोशिश करेंगे। देखिए जब तक बेस है ठीक है, ब्रेकआउट हुआ, इस पुल बैक को देखिए आप, यहां तक नीचे गिरा, यहां तक ऊपर गया, सब कुछ ठीक है, लेकिन इस पुल बैक को समझने की कोशिश कीजिए जो ये इस लेवल पे बना है, यानी कि वन नाइंटीज के लेवल पे। तो चलिए देखते हैं इसकी आरएसआई को समझते हैं और एमएसीडी को समझते हैं। आरएसआई नाइंटीज के लेवल पे कैसा है, ये आरएसआई देखिए super momentum area, pull back वाला, ये एमएसीडी। अब इसमें डिफरेंस क्या है देखिए, internal range breakout then pull back with sixty RSI and MACD above centre level. तो ये पुल बैक और वॉल्यूम को आप देख सकते हो, सेम रिलेट, रिलेट करके देखिए, ये वॉल्यूम भी है। अब यहाँ पे आपने देखा super momentum area, high momentum, low risk और हाई अपॉर्चुनिटी वाला एरिया। अब सेम सिचुएशन आप यहाँ पे देख लीजिए, बिल्कुल वही जोन, सेम तो यहाँ पे हमने इन जोन्स को देखा। अब आप चाहे इस जोन को देख लो, सुपर मोमेंटम वाला एरिया, चाहे इस जोन को देख लो, तो सारे एरियाज को देखिए। अब आप देखिए, जब भी मोमेंटम करेक्शन आती है तो मोमेंटम लॉस होगा, मोमेंटम लॉस होगा तो ये देख सकते हो आप आरएसआई में, तो वापस रेंज शिफ्ट का इंतजार बहुत इंपॉर्टेंट है। और जैसे ही वापस रेंज शिफ्ट होगा तो definitely you will have the opportunity, high momentum, low risk और हाई प्रोबेबिलिटी वाली अपॉर्चुनिटी। तो आज बात करने वाले डीसीडब्ल्यू, इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन आप देखिए 1300 करोड़ का, लेकिन पी रेशियो मात्र 9 का। अब आप कहोगे इतना Undervalued Stock ऐसे टाइम पे, और प्रॉफिटेबिलिटी और रेवेन्यू को देखिए, रेवेन्यू ग्रोथ है, प्रॉफिटेबिलिटी देखिए बीच में लॉसेस थे, वापस 108, 153 करोड़। तो डीसीडब्ल्यू ये केमिकल की कंपनी है, मेजरली सोडा ऐश में ये काम कर रही है और Undervalued Stock है, छोटा है, स्मॉल कैप का स्टॉक है, तो डीसीडब्ल्यू के स्टॉक को भी समझते हैं। मंथली पे करेक्शन चल रही है और वीकली के टाइम फ्रेम पे जो मुझे यहाँ पे सही चीज देखने को मिली, वापस मोमेंटम आता हुआ, ये देखिए वापस मोमेंटम आता हुआ, एक इंटरनल रेंज बन रही है और एक वापस मोमेंटम आता हुआ आप क्लियरली देख पा रहे हो। ये देखिए, ये आरएसआई को देख रहे हो, ये प्राइस को देख रहे हो, ये एमएसीडी को देख रहे हो। तो आने वाले टाइम पे इसको ट्रैक करेंगे डीसीडब्ल्यू के स्टॉक को। अब लेके चलेंगे छोटे टाइम फ्रेम पे, छोटे टाइम फ्रेम पे समझने की कोशिश करेंगे डेली टाइम फ्रेम पे। डेली टाइम फ्रेम पे जब भी करेक्शन आएगा, थोड़ी लंबी देर तक वो करेक्शन रहेगी, तो आपको हमेशा वो प्राइस 200 एसएमए का तो सपोर्ट लेता हुआ मिलेगा या उसे नीचे जा सकता है। लेकिन अगर आप तसल्ली से इसको देखो और समझने की कोशिश करो, अभी ये रेंज चल रही है, इस रेंज में ये एक काइंड ऑफ, मैं कहूंगा स्प्रिंग काइंड ऑफ सिचुएशन, अब धीरे धीरे रेंज में वापसी आप देख रहे हो, ये देखिए। और अब ये रेंज का अपर एरिया हमारे पास है, जो कि अब आने वाले टाइम पे डीसीडब्ल्यू काफी इंपॉर्टेंट होगा इनिशियल टारगेट इन एरियाज में। फिर आगे की कहानी यहां से देखेंगे, समझेंगे। 200 एसएमए से ऊपर अगर ये करेक्शन थोड़ा टाइम और देर तक भी रहती है तो 200 एसएमए के इर्द गिर्द तक सपोर्ट लेने की कोशिश करती है, तो उसके बाद फिर अपॉर्चुनिटी आपके सामने तैयार होती हुई आपको देखने को मिल सकती है। और ये इंपॉर्टेंट वॉल्यूम जो है वो नोटिस करने वाला है बहुत टाइम से एक म्यूटेड वॉल्यूम के बाद। ये देखिए, तो डीसीडब्ल्यू का स्टॉक आगे आने वाले टाइम पे इसको ट्रैक करेंगे। फिनोटेक्स से हमने काफी कुछ सीखने को हमें मिला और वीकली के टाइम फ्रेम पे भी आप देख सकते हो कैसे वापसी हो रही है। और डेली के टाइम फ्रेम पे एक इंपॉर्टेंट रैली ऑलरेडी दे चुका है 37 से 52 तक की। अभी कंसोलिडेशन की रिक्वायरमेंट है, वो कंसोलिडेशन इन प्रोग्रेस है। अभी देखिए फाइनोटेक्स को देख सकते हो अब आप, ये डेली का टाइम फ्रेम है सबसे इंपॉर्टेंट। फिर से देखिए, मैं फिर रिपीट करूंगा इस चीज को, डीसीडब्ल्यू के अलावा अगर आप यहां पे इससे क्या सीख रहे हो, रेंज का breakout with kind of pull back, आप देख सकते हो ये वॉल्यूम, ये ब्रेकआउट का वॉल्यूम है, फिर देखिए नेग्लिजिबल वॉल्यूम, तो ये इंपॉर्टेंट है, इसीलिए 190 का लेवल बहुत इंपॉर्टेंट मैं कहूंगा। उसके बाद आपका रिस्क जो है वो, वो जो है मिनिमाइज हो जाता है। डीप रिस्क की अगर बात करें तो ये है, देखिए, तो ये अगर आप मंथली के हिसाब से जा रहे हो तो आज के हिसाब से अगर आप देखो तो 330 तक का सफर 190 से, अगर मैं परसेंटेज वाइज यहां से देखूं 190 के लेवल से 330 का सफर ऑलमोस्ट More than seventy percent, more than seventy percent. और देखिए जुलाई से लेके अब तक दो महीने में ये सेवेंटी परसेंट कम नहीं होता। तो ये स्टॉक हमने एक देखा और इसका एग्जांपल अभी जब कमेंट आया तो उसके बाद ये एग्जांपल के ऊपर हमने फोकस किया। साथ में अभी का स्टॉक जो हम केमिकल वाला देखेंगे, ट्रैक करेंगे जिसको, वह है डीसीडब्ल्यू। तो एक नहीं बल्कि मैं कहूंगा बहुत सारे स्टॉक्स आपके सामने आते हैं, लेकिन प्राइस एक्शन की सीरीज आपको हाई मोमेंटम और लो रिस्क और हाई प्रोबेबिलिटी वाली अपॉर्चुनिटीज की तरफ आपका फोकस रखती है, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए प्रोबेबिलिटी और मोमेंटम की हम बार-बार बात करते हैं, इनके हिसाब से अगर आप सोचोगे प्रोबेबिलिटी और मोमेंटम के हिसाब से तो definitely you will have low risk की अपॉर्चुनिटी। तो यहाँ पे कोई नई चीज नहीं है, हम हर बार क्या करते हैं, हायर टाइम फ्रेम के इंपल्स और करेक्शन को समझते हैं और इन बिटवीन हम स्मॉलर टाइम फ्रेम पे जाके, देखिए स्मॉलर टाइम फ्रेम पे जाके उसके वापसी, क्योंकि इस करेक्शन में ने स्मॉलर टाइम फ्रेम को बिल्कुल नीचे उनका मोमेंटम लॉस कर दिया होता है और उस मोमेंटम के गेन का इंतजार होता है। आप देख सकते हो यहाँ पे जैसे हमने देखा मोमेंटम के गेन का इंतजार, तो बिल्कुल बॉटम को आप पकड़ने की कोशिश मत कीजिए, बल्कि वापसी का इंतजार कीजिए और वापसी में जो मोमेंटम आएगा तो आपको मिलेगी लो रिस्क की अपॉर्चुनिटी। एक कॉन्सेप्ट जो कि पूरा का पूरा आर्किटेक्चर आपके सामने होता है और उसको आप छोटे टाइम फ्रेम पे यूज कर सकते हो, पंद्रह मिनट, पांच मिनट, आवरली, जब आपके, आपका जिस तरीके से कॉन्फिडेंस जोन है वहां पे आप यूज कर सकते हो, बट बेसिक्स जो है कॉमन है। हायर टाइम फ्रेम की impulse correction, higher time frame के ट्रेंड को समझ रहे हैं, उसके बाद छोटे टाइम फ्रेम के हिसाब से अपने कॉन्फिडेंस, अपने जोन के हिसाब से उसको प्ले कर रहे हैं। फिलहाल वाइंड अप करता हूं इस वीडियो को और उम्मीद करता हूं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, प्राइस एक्शन सीखते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए and risk management is the key. And thank you, thank you for watching the video.